दोस्तों, आज तक आप सबने यही सुना था कि फ्रांस भारत के लिए नया रसिया है और फ्रांस भारत के लिए हर पश्चिमी देश के खिलाफ जा सकता है, लेकिन शायद आपने यह बात भी सुनी होगी कि यह जितने भी पश्चिमी देश हैं, वह किसी भी देश के सगे नहीं होते हैं। उनका जहां प्रॉफिट दिखता है वह उसी देश को अपना मित्र बना लेते हैं। लेकिन शायद यह बातें किसी हद तक सही भी हैं। अब फ्रांस ने भी अपना रंग दिखा दिया है और फ्रांस ने भारत को वार्निंग देते हुए कहा है कि आप रसिया की अगर आलोचना नहीं करेंगे तो फ्रांस भी जी ट्वेंटी के कम्युनिक में साइन नहीं करेगा और जी ट्वेंटी की समिट में भारत का साथ नहीं देगा। अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशन में रसिया के खिलाफ एक प्रस्ताव लाया गया था जिसमें कहा गया था कि रसिया ने जो भी यूक्रेन के साथ किया है वह पूरी तरीके से गलत है और रसिया को अपना यह ऑपरेशन बंद करना चाहिए। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की इस वोटिंग के लिए फ्रांस ने भारत से कहा था कि भारत फ्रांस के कहने पर अब की बार रसिया की आलोचना कर दे और रसिया के खिलाफ वोटिंग कर दे, लेकिन भारत ने फ्रांस की एक भी नहीं सुनी और वोटिंग में फिर से एब्सटेन कर दिया। भारत खुद को ना तो रसिया के साइड रखना चाहता है और ना ही यूक्रेन की साइड रखना चाहता है। इस पूरे मुद्दे का हल शांतिपूर्ण तरीके से निकाला जाए, यही भारत चाहता है। लेकिन यही फ्रांस को पसंद नहीं आया कि भारत ने मेरे कहने पर भी मेरी बात नहीं मानी, तो अब फ्रांस ने धमकी देनी शुरू कर दी है कि हम भी जी ट्वेंटी की कम्युनिक में साइन नहीं करेंगे और भारत के अंदर होने वाली जी ट्वेंटी की समिट में भारत का साथ नहीं देंगे। जी ट्वेंटी समिट में सभी देशों का एक आखिरी निर्णय आता है जिसे कम्युनिक कहा जाता है और इसी कम्युनिक के माध्यम से जी ट्वेंटी समिट का सार और थीम सेट की जाती है। इस कम्युनिक पर सभी जी ट्वेंटी देशों के साइन भी होते हैं। इसी साइन को न करने की धमकी फ्रांस ने भारत को देनी शुरू कर दी है। आपको बता दें कि इस जी ट्वेंटी मीटिंग के लिए रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग सहित सभी जी ट्वेंटी देशों के लीडर भारत आएंगे। तो सभी पश्चिमी देश चाहते हैं कि भारत इस मीटिंग के दौरान रूस की कड़ी निंदा करे, लेकिन रूस के राष्ट्रपति पुतिन मीटिंग में मौजूद होंगे। अगर भारत ने दबाव में आकर रसिया की यूक्रेन मुद्दे के ऊपर निंदा कर दी तो यह पुतिन की बेइज्जती हो जाएगी और पुतिन भी यही सोचेंगे कि जिसके लिए रसिया ने अमेरिका को खदेड़ा था और रसिया सभी पश्चिमी देशों से भिड़ गया था, आज उसी भारत ने हमें अपने यहाँ बुलाकर हमारी निंदा कर दी। तो भारत ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाना चाहता है जो मित्र रसिया के खिलाफ हो, चाहे यह पश्चिमी देश कितनी ही कोशिश क्यों न कर ले, लेकिन भारत मित्र रसिया की बुराई कभी नहीं करेगा। लेकिन आप सभी की इस बारे में क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।